शत्य समाचार ततस्ट समाचार समाज बदन ले हामरो अभियान नमस्कार योहो टैम समाचार म बीरेंद्रमन शुरुगरों आज प्रदेश नमर दुई को मंत्री परिशत को बैठक समन्दी प्रसंगलाट राम जानकी विवाह पंचमी महोच्षब भव्वेता का साथ मनावन प्रदेश सरकार ले 50 लाख दिने निर्ने गरेको छो सुक्रबार समपन्न मंत्री परिशत को बैठकले हिंदु हर को महान उत्षबलाई प्राथमिक्ता माराथ ले इसके निर्ने गरेको हो प्रदेश सरकार ले जनक्तुर चुरोट कार खाना को परिशर मा रहेको प्रदेश सरकार को सचीवालय का मधेस भवन नामा करन गरेको छो मंत्री परिशत को आज संपन्न बैठकले जचु काली भवन परिशर भीत्र हाल क्याम रहेको सचिवालाय का भवन हरू लाई मधेस भवन घोषना गरियेको हो मंत्री परिशत को आज संपन्न बैठकले प्रदेश सरकार तैयार पारेको करमचारी संगन्हात्मक सनरचना ओ यन यम अनुचार को क्रमचारी एक महीना भीत्र पठावना संग्ये सरकार लाई आग्रह गरने निर्नाय गरेको छा। यसको अध्यक्ष मा अंत्रिक मामिला तथा कानुन मंत्री संयोजक रहेको छा। यसको अधिकार प्रशासन बीना भीत्र पठावना भीत्र पठावना संग्ये सरकार लाई गरेको छा। प्रदेश सरकार कसरी काम गरना सक्षा प्रहरी एन को बहाना बनायर संग्ये सरकार कमिस्ट नेता हुले प्रदेशलाई हेपना खोजे को भंदे निधिले यस्तो ब्यभार स्वीकारे न हुने धार्ना राखनु भयो। उप्सभापती निधिले संग्ये आता आई सके पनी मुलुक चलाउने ड्राइबर संग्ये आता बिरोधी हुने पुगे को ले सासन प्रनाली राजनितिक व्यवस्थार संबिधान खत्रा मा पड़ेको दावी गरे कमिस्ट को सब्द कोस्मा संग्ये आता भन्ने सब्द न निधिले कारे सेली मा सुधार न गरे सरकार धेरे दिन टिक न न सकने बताए प्रदेश नमर दुई का भौतिक पूरवाधार तथा विकास मंत्री जीतेंद्र सोनल्ले प्रधान मंत्री को अध्यक्स्ता मा रहेको प्रदेश समनबय परिशत को बैठक बशन न सकेको कारण अधिले विवाध को अवस्था देखियेको बतावनु भायको छा। महत्तो का साथ राखेको अंतर प्रदेश ये समनबय परिशत हो। तेसको निमित्त र परस्पर एकता परस्पर सहयोग के प्रदेश ले केंद्र लाई र केंद्र ले प्रदेश लाई गरना सक्छा। तियो योटा भंदा खेरी योटा मल्टी डाइमेंशनल जहीं बहु आयामिक उदेश्य को लागे तियो बनाई एको तेसको धेरे उदेश्य र छान। रत्यो बैठक आफ़ा ही मन्नों बहु आफ़ा ही मन्नों बहु आफ़ा ही समस्या समाधान हुने बताउनों भयो। प्रदेश दुई को प्रहरी प्रमुख को रूप मा हरी बहादूर पाल सुक्रबार जनकपूर आइक पुगे काछन। फूल माला सहित पुगे का थिये। प्रदेश प्रहरी को रूप मा पहिलो पटक डियाईजी को रूप मा दीनेस आमात्य आये का थिये। पाटी एकी करण पची प्रदेश दुई मा संशदी दलको नेता लाए लिये रा नेपा कॉम्निस्ट पाटी मा विबाद बठेको छा। थातकाली नेकपा एमाले रम्मावबादी केंद्र का संशदी दलका नेता ले। आपनो दावी सहित प्रदेश सभामा सचिबाले लाई फेरी पत्र लेके पची नेकपा भित्र को विबाद छता छुल लभवएको छा। पाटी एकी करन पची असो तैस गत्ते जनकप्रमा भशे को नेकपा को वैठकले संशदी दलको विधान म्यवशोंदा गर्ण का लागी साथ सदसे समीती बनाये पनी एकी क्रित दलको संशदी दलको नेता को जिम्मे बारी आफुले पाये को भंदै नेता सत्यनारायन मंदल सबॉन क्मार याधवलाई पत्र लेखे त्यो पत्र मा अपत्ती जनावधे तात्काली माववादी का संशद attorneys का नेता राम चंद्र मंदल ले संसदिये दल को नेता को दावी गर्दै सत्य नारायन ले पठाये को पत्र कार्मेन नगर्न सभामुक यादव लाई और को पत्र लेखे प्रदेश सभामा नेकपा एमाले मावादी केंद्र अलग-अलग दल को रूपमा रहे को ले दुवई पाटी को एकता पची संसदिये दल पनी एकी कृत भाये को छा सत्य नारायन ले सभामुक लाई लेखे को पत्र मा भनिये को छा और को वेवस्था नभ है समन नेकपा को प्रदिश दुई संसदिये दल को नेता को जिम्मे बारी आफ़ेले बहन गर्ने छा पाटी एकी करन पची प्रदेश दुई का अध्यक्षा प्रभु सहको अध्यक्ता मां बषे को वैठधक ले संसदिए दल वीधान मासर दा कालागी प्रदेश चांसद भ़रत सहको चंगुक जत्र मां साथ सद्सिये समीती बनाये को छा समीती ले काम थाल गी सत्य नारायन ले संसदिये दल को पुराने लेटर प्याड मा हस्ताक्षर गरे रा सभामुखलाई पत्र पठाउंड़ाई एकिक्रित दल नेकपा को संसद्य दल को नेता आफूर रहे को दावी गरे को छा प्रदेश दुई मा तातकाली एमाले को 21 रा माववादी केंद्र को 11 सांसद चन्द दोवे पाटी एकिकरन पची संसद संख्या बतिस पुगे को छा प्रदेश दुई मा पाटी एकी करन पची नेकापा ठुलो दल बने को छ, तरा आंत्रिक वेवस्थापन न गर्दा संसदिय दल को नेता को हुन भन्ने विवाद लेने नेकापा मा असंतुष्टी चूलिये को छ, तातकालीन माववादी केंद्र का संसदिय दल का नेता मंदले सभामुखलाई बुद्धबार अरको पत्र पठाउं दै, सत्य नारायन को पत्र कार्वेन न गर्ना आग्रा गरेको छ, जनकपूर धाम इस्थित UNDP को कारे आले ले एक समारोबी शुक्रबार UND मनाये को छ, UND को अबसरमा संकुत राष्ट संगले गर्दे आये को, क पत्निधिन ना गेंद्र मिश्रेले, UN को कारे छेत्र र लक्षे बारे मां जानकारी गराउं दै भने, UN को साथ वटा धीगो विकास लक्ष छ, सबई ठाउमा, सबई प्रकार का गरिवी अंते गर्ने, भोक्मरी अंते गर्ने, खादे साक्षर्ता तथा उन्नत पोशन सुनि चित गर्ने र दीगो क्रिशी को प्रवर्धन गर्ने, सबई उमेर का समुह का व्यक्तिक का लागी स्वास्त्य जीवन सुनिश्चित गर्दे, सम्रिद्ध जीवन प्रवर्धन गर्ने, सबई को लागी समाबेशी र समता मुलक गुनस्तरी ए सिक्षा लगाया, उनले सबई इसको पांच अस्तंभा प्रिथिवी मानव सम्रीधी सांती साहधारी रहे को दोराय काचन अन्याज नेपाल को परिशा नहीं बनाओ को पीशर सेके लेडिक उनले नेपाल को तथ्यांक प्रस्तुत गर्दे भने बीक्रम संबत दुएजार्थी सम्मा नेपाल को आर्थिक दर समेत बतने चा त्यसका लागी सरकार प्रयास मा रहे को समेत बताये का छन कारिकरमा नेपाल पत्रकार महासंग धन्सा का अध्यक्ष अनिल मिश्र पत्रकार कैलास दा संतो सिंग लगातले सरसला समेत दिये का छन सरकारी अस्पताल बात निशुलक रूप मा पाउने सेवा नागरिकले न पाउंदा बीरामी नीजी किलनिक मा उपचार गराउन बाद्धेशन सरकारी स्वास्त संस्था मा आवेशेक उपकरन ररोग अंसार को चिक्चको दरबंदी नहुदा नागरिकले निशुलक स्वास्त सेवा पाउनन न सकेका हुन गाउंको स्वास्त चोकी मा शुद्धा भयपनी प्रात्मीक उपचार समेत न गरी नीजी किलनिक मा पठाउने गरेको बीरगंज पक नहां मैनपूर गाउंपाली का वड़ा नमतीन का ललिता देवी पासमानले गुनासो सुनावनुभयो आवेश्यक उपकरन को आभाव मा चिकित्षक बीरामी लाए हच्चुआ को भर्मा अस्धी उपचार गरना बाद्धे चन अस्थानिये सरकार माथात आये पनी चिकित्षक बने पहिला देखी को बानी ब्यभारा परिवर्तन सजीले गरना तैयारन भये को भाखा मै नगरपाल का अध्यक्षा बीजय चोर असिया ले बताउनु भयो शिरहा को दचिन बर्ती भगवानपुर गाउपाल का दुई इस्थित मुखिया टोल मा घर घर मा चर्पी निर्मान भय पची अहिले मुखिया टोल का बासिंदा खुला ठाउमा दिशा पिशाब गरना छारे का चन जिला खाने पानी सरसफाई तथा स्वक्षता समर्वाई समीति को टोलिले मुखिया बस्ति को अस्थल गत अनुगमन पची पुर्ण खुला दिशा मुक्त गाउबनने तैयारी मा छ यसगी बांस घारी जारी र पोकरी को डिल लगायत को ठाउमा खुला दिशा पिशाब ग बस्ति अनुगमन मा जिला समनबर समीति सिरह का उप्रमुक्षरोज यादव सिरहा रेटकर सभापति राजदेव यादव महामंत्री राजदेव ठाकूर लहान इस्थित खाने पानी तथा सरसफाई डिवें कार्याल का भईया लाल योंजन अभियान करता असोक यादव प पत्रका दिनेश्वर प्रसाद गुप्ता लगायत का सभागी थिये तुलिन निग्रानी समीति का सनिजक धनिक लाल मुख्या का अंचार बस्ति का अधिकान समानिस बैदेशिक रोजगार मा रहे काले तेसको प्रभाब बस्ति मा समेत परेको हो विदेश को बाताबरन मा का परेको गाउलेले बताये का छन नेपाल भारत सिमाना मा रहेको बिराट नगर इस्थित इलाका प्रहरी कार्यायले रानी बारीको हीरासत कक्छको रोड काटे र विही बार राती हत्याको दुई अभिक्त फरार भाये का छन कर्थब्य जान तथा अफरन मुद्दा चलाउन लागी अरालत बात म्यार थप गरे र अनसंधान का लागी हीरासत मा राखिये को दुई थुनवा प्रहरी को लापरवाही कारण भाग्ण सफल भाये का हुन फरार हुने थुनवा मा बिराट नगर महानगर पायल का सत्र का बीस बर्चिये मोहमद अरीफ र मोहमद सदीम हु अफरन गरे रा आपने साथी को हत्यागरे को अभियोग मा प्रहरी ले पकरावगरी अनसंधान गरी रहेको थियो। अभीक्त भन्ने प्रहरी हिरासत मा रहेको फेंटिलेशन को रोड काते रा फरार भएका हूं 24 गंटा सुरक्षा काλαगी हतियार सहित प्रहरी खटाईे को हूंच तुनु अले फालाम को रोड काता समय प्रहरी ले थार न पाऊनू लारपरवाहिको रूप मा लिएको छा अंश तामांग सुरेश राजमंची रजगनाथ वासके समेत लाई जिल्ला तानिये को छा। तामांग सुरेश राजमंची रजगनाथ वासके समेत लाई जिल्ला तानिये को छा। तामांग सुरेश राजगनाथ वासके समेत लाई जिल्ला तामा तामाथ वासके समेत लाई जिल्ला तानिये को छा। 73 नंबर को मोटरसाइकल अनियंतित भई दुरघट नाहुदा गंभीर घायते भई का चालक सोई ठाउं इस्थित सुदूनी डाडा बसने 27 बर्षिये सैलेश गोतम को अनिको अस्पताल उरला बारी मा उपचार को क्रम मा मिर्तु भई को छा धादिंग गाउपाली का छो सित्वी राजमार्ग मा ना छोख तैस्थिहत्तरी नंबर को ट्रक ले सोही ठाउं बसने 25 बर्षिये मनोज मिजार लाई ठक कर दिदा घटना अस्थल में मिर्तु भई को छा ट्रक चालक लाई प्रहरी ले नियंत्रनमा लियेको छा शरलाही गोडईता नगरपाल का चार र बर्षिये छोरा सुज जय बैठालाई जिला अस्पतार सरलाही ले जानिक्रम मा बाटों में मिर्तु भई को छा ट्रक नियंत्रनमा लिए फ्राद चालक को प्रहरी ले खोजी गरी रहे को छा प्रहरी ले लागू प्रहरी ले बीरगंज बाट अबैध लागू असद नाइ पर्षा बाट खटिये को प्रहरी चेक जांच तोलीले जिला पर्षा बीरगंज महानगर पायल का सोला इनरवा इस्थित सरकमा सबारी साधन तथा पैरल यातिहरू समेत को चेक जांच गरने क्रम मा भारत को रक्षोल तर्फ बाट बीरगंज को बस पार्क तर्फ पैदली आउदे गरेको बीका को साथ बाटा लागो असद नाइट्रो भेट टाबलेट बरामद गरेको थियो उप्राष्ट पती नंद भादुर पुनले स्वदेश फरकी मुलुको सम्रिद्धी का लागी योगदान गरन विदेश मा रहेको नेपाली युवा बैज्यानिक लाए आबाहन गरनु भाएको छा नेपाल पोल्ली ब्रहन इंस्चिूट द्वारा उन्नत सामगरी समंधी चौथो अंतराष्टे सम्मेलन को सुक्रबार काठमांडो मा उद घाटन गरदाई उप्राष्ट पती पुनले नेपाल बिकास र सम्रिदी को बाटो अगी बडी रहेको नेपाली ब्योडनिक र अनुसंधान करता को स्वदेश मा खाचो रहेको बताउनु भयू, वहांले नेपाल मा रहेको ब्योग्यानिक र नेपाल परकन चाहने ब्योडनिक को लागी सरकारले नेपाल माने उचित सीप्रियोक गन्न बात अबनाँनु पर ने धारना विश्व विद्धान जरूरी रहे को सम्रिधिक को यात्रा मा चुनोती पनी रहे को रसंभाम्ना पनी रहे को उलेख गर नूभायो वहाले पुर्वाधार विकास का लागी आबेश्यक परने नभीन प्रविधी का लागी पनी नेपाली विश्विध्यालेको अनुसंधान जरूरी रहेको समेत पताउनु भयो नेपाली वा वाज़ियाली करूँ अथावाभःःः वाज़िया फरने विदेश मारी अनुस थार आठ आक्तू योग्दान आरो विदेश पर लागी लागाने गरी राह्नु भयो और देश मन्च बाता मा केपनी आहान गारा चाहन छुबने बिटेश मा रहन दुएका तपाई वह ग्याई खरू सबय नेपाई परकिरूश बिटेश नेपान को संवेडिश का फर्किरूश नेपाली नेपारा मा मिटेश खरूशुबने बिचीन दुएकाई विदेश सव्माव सकता है प्लूर परका उनसा डर नवह मों थीवुने तर वह प्ले अभGot है। भर मेचर ओिवह यू नवैंसाद से प西यां जू यू स neden दें नेपाल कॉम्निस्ट पाटी का अध्रच्छा पुछ्प कमल ताहाल इंडिया फाउंडेशन को आयोजना करने कारिकमां भागलीना आजा भारत को नया दिल्ली प्रस्थान गर्नु भायको छा कारिकम मा अध्रक्ष दाहाल ले प्रमुक अतिती का रूप मा पार्टी को धारना प्रस्थूत गर्नु को साथ है नेपाल भारत वीज को समंध का बारे मां मनतब्य दिन हुने छा अध्रक्ष दाहाल को अन्यकुनै राजिनती भेडगाट न र अध्रक्ष दाहाल ले कारिकम मा भाग लिना आफुलाई दुई महीना अगीने निम्ता प्राप्त भायको त्यस्तर्फ जान लागेको जानकारी दिनु भायो वहाले बिदाई इंडिया फंडेशन को यहुता आइडिया कंक्लेप बनने कारेकम मा दुई महीना गंडे अगाडी मलाई निमंत्र ना थियो ते कारेकम मा सहभागी जानकालागी महाज दिल्ली जान दै चुँ पैला त्यो कारेकम गभा अमा भन्ने थियो अगर को घेञा करगी के भी का सी θ़ायदी हिवाटा सूरे कुछ प्हाइने पहर आनें वह इनली चएरेकर। जले भी में दिल्ली पहतीए का सीमपग। टरह को और सहसे से एक वहुयदी में पहर अगर सब्की सबस्सक्राइब। त्यां चाहिए खास वेरी त्यसले बर्षे नी, अईले पांचांग बर्ष त्यो इंडिया फाउंडेशन ले आईडिया सम्मंदी, बिचार सम्मंदी कारेका मरू ग्वर्धे आया को छ़़ र त्यसले दस्यनि एसिया मा र अंत्रास्टी इस्तरमा पनी बिचार में वहांको विदाई का लागी महासची विश्नु पोडेल नेताहरू अगनी सापकोटा दिना नाच्छार्मा लगायत का नेताहरू बीमा अनस्थल पूग नुभायको थियो ग्रिह मंत्री राम बहादू थापाले त्रिभूबन अंत्राष्ट्य विमान अस्थल को व्यवस्थापन लाई सुधार गर्न निर्देशंधीनु भायको था शुक्रबाद बिमान अस्थल को अनुगमन गर दै मन्त। शुक्रबाद बिमान अस्थल को अनुगमन गर दै मन्त। शुक्रबाद बिमान गर दै शुक्रबाद बिमान गर दै मन्त। उडान को समय थब भय संगय बीमान अस्थल अस्तेव्यस्त भई रहको गुनासो आई रहको बेला मंत्री थापाले अनुगमन गर्णु भई को हो ग्री मंत्री थापाले बीमान अस्थल को सुरक्षा मां संबेदन सील हुना पनी सुरक्षा अधिकारी लाई निर्देशन दीनु भई को थियो सांसद हरुले जन्ता मां प्रभावकारी न न्याय मां सहस्ता ल्याउने गरी बिद्यमान अन कार्यमान हुनु परने बताये का छनुँ चिंग्धरबार मां सुक्रबार बशेको राष्टिय सभा अंतरगत विधायन व्यवस्थापन समितिको बैठक मा बिद्यमान एन कानुन हरुको प्रभावकारी लाई मध्य नजर गर्द यसको कार्यमान हुनु परने बताये का हुन संभिधायन का लागि विभिन्य एन बने पनि तेस्को प्रत्यक्ष असर प्रभाब जन्तामा रहे न रहेको सांस 착र राम नाराइन विरार इले इन कार्वेन मापन गरने काम सरकार्को भवगो बताऊनु भवगो बिभिन ने बीधेयखरू संस बाता पारित हुने भवगो ले तेसको अध्यान अनुसंधान सरकारी तवरवाटा हुनु परने वहांको भनाई छा तेस्ते सांसाद राधे साम अधिकारी ले विद्धेमान एनको प्रभावकारी का बाडे मा अन्य देश मा मापन हुने भय पनी नेपाल मात्यस को मापन हुना न सके को बताऊनु भयो से अंधिक ने ऐनको अधिकारी को बना मिलं विद्रक्स का कौ्ण पना अन्य कीी निर्णी सिर्णी साहएं जाए जाए रामर होँ जाए निबद लिग आफ ने बाइशा परिटो कमिट भाइश सल्गवा अतियो छ़्ला दिनी पथाप अपना आसवाय दिनी ले भाई आ अबर आप परिवेदा जानिगो उमेठी गोता तो तर आप्तियो काम थे नेपाल सारक जन्दा में पुरून करें, संबन्दी निकाय अर्वा पुरून करें, काक्की अप्थारू करें आज खंश अनु पहर कियो आए ना बने कुरा, कभी आमेला बन्दान पहरी अड़कु खान छा नी, जले जुतारां चा उशेरे भुशे को था खंश बने छा अंगरी युखान बैठक मान निपाल कानून आयोग का अध्धक्ष माधव पोडेले इन कारिमेन मापन र अध्यन अंसंधान का लागी, संसत र अन्य देश मापनी प्रचलमा रहे को कानून आयोग को ने प्रभाबकारी भुमिका हुने बताउनु भयो केंवकतान है वादे हुन हमाद सेख़ेंगे कर अध्याग आको कर जांगे को रिलापन घंठे म स्जिक मांद र अध्य आयोग स्टुम परुमिकॉर मतिंक पर चौटीस्टर मतिंद और कलीम हुने वहाले एन मा देखिये को दो रोपन ततकाल हटाउनु पर्णे मा पनी जोड दिनु भयो संघिये समाजबादी फोरम नेपाल का कारबाहक अध्यक्षा राजिंद्र स्ट्रेश्टले चाड़ो भंदा चाड़ो कानुन ल्याउनु पर्णे मा जोड दिनु भयो संघिये कानुन रप्रदेश कानुन दुबई सम्भीधान को मार्थत को रहे को भंदाई वहाले बाज्जिये को कानुन हरू लाई समाधान गर्दे अगी बननु परने धारना राखनु भयो प्रदेश ले नई प्रहरी एन बनाऊने कुरा सम्भीधान में प्रस्टलेखे को बताऊ दे वहाले प्रहरी एन लाई संघिये कानुन अंसार बनाऊनु परने बताऊनु भयो प्रदेश ले नमर्द दूईले का प्रदेश कार्ण बनाऊनु शाकारात्मा कुरा रहेको वहांको भनाई चा अहिले सम्माब प्रधान मंत्री केपी शर्मा ओलीले अंतर प्रदेश परिशद को बैठक न बोलाये को भंदय उहांले मुल्लुक को बिखास सम्रिधी रसुशार्शन मा साजेदारी को लागी पनी परिशद को बैठक बोलाउनु परने जिकिर गर्णु भायो प्रदेश कानु बनानु उम्झे उदाईण। भादेश पर मह की वार सबस्क्रेश परिश। भी परिश्त सम्रिधी रस। सम्रिधान सब्सक्रान जाली भायों को जिन जा बड़े इन बचसा न बड़ी ब़यो रध्योड बड़ेजे आखनो कारेश दाभी जर्व परिशद क प्रदेश नमर दुई का इन्चार्ज एबम प्रदेश नमर दुई का संशदी दलकानेता सत्यनारायन मंदल ले प्रदेश नमर दुई को सरकार ले नीटी आयोग बनाये को मापन पनी आपत्ती जनाऊनु भयो मंदले दुई नमर प्रदेश मां सत्तारूर दल फोरामर राजपाले प्रथम चौमासिक बजेट को 75% प्रदेश इन्जियोलाई बांटे को पनी आरोपलग आऊनु भयो जरे काच्वा तर अस्ति के गरनुव होता वती तावला राजपाल चाने प्रदेशनकार रा प्रदेशनकार के मंत्री हाद्व ऐस्ति प्रदेशनकार ले येवटा बीदा दिधाखेरी तेसमा चाहने शंधको मां थात्रहेको राष्ट बैंक ले बंद गरेना बंद गर्णून ने थियो तॉला बंदी ने गर्णू थियो तॉयो तॉया श्वित कर दे मुद्धिक अ च्वित को चिला में बंदीने घर्णू घर्णू थियो बिरोध न गरेको भन्दै अहिले हतार न गरू भनेरा बारम बार आग्रह गरेको प्रस्टापार्णु भायो नेपाल कम्निष्टा पार्टी नामको बिवाद का विशय मा रिशी कटेल समुले निर्वाचन आयोग मा दियेको निवेदन खारीज भायेको छा निर्वाचन आयोगले सम्बेधानिक इजलास ले कटेल समुको निवेदन खारीज गर दै पुरानाई नामलाई अथावत राखने निर्वाचन आयोगले जनायेको छा आयो को बिहीबार रा सुक्रबार बशे को सम्वेधानिक इजलास को बैठक पची निवेदन खारीज गने निनाय गरिये को हो तातकालेन दुई बाम नेकपा एमालेर नेकपा माववादी केंद्र एकिकित भई गठन भई को नेपाल कम्निस्ट पाटी नेकपा र रिशी कटेल नेतित्तो को नेपाल कम्निस्ट पाटी को नाम का विशय मा विबाद भई को थियो शुरुमान नेकपा अंडरलाइन प्रस्ताप गरियेको पनी पची कोष्ट का भीत छुटीने गरी नेकपा राखीयेको पाटी दर्ता गरियेको थियो सतारूर्द दल्ले मिल्दो जुल्दो गरी नाम राखे पची कटेल समू असंतुष्ट भायेको थियो कटेल नेतित्व को नेक पाले आयोगले आपनो पक्षमा निर्ने न गड़े सर्वोच अधालत जाने बताऊंदै आयेको छा प्रमुख प्रतिपक्षिदल नेपाली कांग्रेस कानलेता रमिश लेखकले निर्माला पंथ को बलतकार पची हत्या भयको एतिके एति दीन बितिदा पनी अहिले समा हत्यारापत्ता लगाउन न शकेको भंदै ग्रिह मंत्री ले यसको नेतिक जिम्मेबारी लीनुपर ने ब प्रेतन हो भने त्यों अरको दृभागे हुने भंदै अपराधि लाइ कानूनी दायरा मा ल्याउन न शक्नू सरकार को कमजोरी समेत भयको बताऊनु भयो वहाले निर्माला पंथ को बलतकार पचिको हत्या जगन्य अपराद भयको ले सरकार ले अईले सम्म्मा अपराधि पत्ता लगाउन न सकनु सरकार को असफलता भई को आरोप लगाउनु भईयो। पत्ता लगाउन पत्ता लगाउनु भईयो। पत्ता लगाउन पत्ता लगाउनु भईयो। पत्ता लगाउनु भईयो। पत्ता लगाउनु भईयो। पत्ता लगाउनु भईयो। समयमा संघ्य कानुन न बनावदा प्रदेश्र केंद्र बीच द्वन्द बढ़ी रहको वहां को कथन छ। नेपाल का बडिष्ट राजनितिक गिया प्रजातंत्र को योध्धा तथा 2046 साल को जन आंदोलन का सर्वोच कमांडर गनेश्मान सिंग को बारेमा लेखीएको पुष्थक साब्जनिक भईयो। शुक्रबार काठफांडू मां डाक्टर बद्री नराइन गतम द्वारा लिखित पुष्थक गनेश्मान र नेपाल को प्रजातंत्रिक आंदोलन साब्जनिक भईयो। गनेश्मान सिंग फाउंडेशन ले आयोजनागरेको कारिकमां कांग्रेश नेता प्रकास्मान सिंग ले उक्ताप पुष्थक को लोकार्पन गर्नू भायो। लोकारपन पछी नेता सिंगले नेपाली राणिती परिवर्तर मां गनेश्मान सिंगले खेल नुभय को भूमिका को चर्चागर नुभय को थियो वहाले नेपाली को प्रेना को शुरत का रूपमा गनेश्मान सिंगलाई लीन उपरने भंदाई गनेश्मान सम्मंधी पुस्त बिक्रम संबत उने से बहत्तर काती 24 गत्य जन्मनु उभायकार गौनेश्मान सिंग को दुहाज़ार चोवनन असोज दुई गत्य नीधन भायको थियो भारते कमिनिस्ट पार्टी माक्षबादी का महासचीव सीताराम यसुलीले लोक्तांत्री निर्वाचन प्रक्रिया बाटा नेपाल मा कमिनिस्ट पार्टी को बहुमत सरकार गठन भाय बाटा विश्व को कमिनिस्ट लाई प्रत्रस्ताहन मिले को धार्ना राखनु भायको छा पुष्पलाल इस्मिर्थी पत्रिष्ठान ले शुक्रबार काठ्वान्डो मा आयोजना गरेको भारतिय कमिनिस्ट अंदोलन को अनभब समंधी अंतर क्रिया मा वहाले अंतर बिरोधी लाई सही धंगले बुझे र अगी बढ़े मात्र सकारात्मक पईनाम हासिल गर्न शकी अनभब मिले को धारना राखनु भाये को हो वहाले राजनितिक संगठन रा अन्यकारन ले भारतिय कमिनिस्ट पार्टी को अंदोलन रा कारे सुचिलाय प्रभाबकारी तुल्ल्याउना न सके को उल्लेक गर्नु भायो वहाले नेपाल मा देखिये को कमिनिस्ट पार्टी को आंदोलन निकई प्रभाबकारी बने को बीचार प्रगट गर्नुभायो वहांले अभ्यास रसिध्यांट बीच एकर का लाई तालमेल मिलायरा लाई जाना अवेश्यक रहे को सुझार दिदै शंगठन लाई अगी बनाउने सिलसिला मा आउने चुनवत्वी को समय माई संबो दोधनगरी शक्नुपार ने जीकीर गर्नुभायो सामंती प्रवाज इतने हैं वो कदम है उसका असाथ बहुत बड़ा बड़ा प्रोड़क्टिविटी बड़ी है बंगाल के अंदर जो नेगेटिव हुआ बिलती थी एक्रावी प्रोगिस एक्सेटरा वो सब पॉजिटि अब आठ लोग के नाम में हो गया और लांड जो चोटा होता गया उसकी वाइविल्टी रही थी और ज्यादा से लोग उसके उपर सर्वाइब नहीं कर सकते थे तो उनकी पीपल सब्सक्राइब नेपाल कॉम्निस्ट पाठी का बरिष्ट नेता तथा पुस्प लाल प्रति प्रणाली मार्फत हुने भुग्तानी सेवालाई प्रभावकारी बनाऊनक लागी कम खर्चमा सेवा प्रभाह गर्न सरोकार बालालाई निर्देशन दीनु भायको छो सुक्रवार काठवांडो मा बिधूतिय भुग्तानी प्रणाली को सुर्वात गर्दै मंत्री खतियो डाले इकमर्स को माध्यमबाटा हुने ट्रांजेक्षन कस्ट घटाउन परने सुझाब दिनु भायो कतिपए ñ commerce लाई वेवस्थित बनाऊना योटा नियमाबली बनाई ने भन दे वहाले त्यसका लागे योटा पंटी बनाऊना लागिये को जानकारी दिन भायो नियमा बली सरकार ले पास गरे पची यो प्रक्रिया सहद रा सहल हुने बताऊं दे वहाले बिजनस समदाय का मानिश रा अरु भोगता लाई इकमर्स को सहयोग गरने बताऊं नुभायो साथाई वहाले अंत्राष्टिये गेटवे का लागी धेरे छीटो काम करी दिन पनी राष्ट बैंको ध्याना करशन समेत गराउन भायो साथाई राष्ट बैंको ध्यान भायो साथाई वहाले अंत्राष्ट बैंको ध्यान भायो साथाई आई यम इपे मोबायल वालेत मा फंड फंड लोड गरना सकने वेवस्थाग गरियेको छो मोबायल वालेत बैंको ध्यान भायो साथाई राष्ट बैंको ध्यान भायो साथाई राष्ट बैंको ध्यान भायो साथाई राष्ट बैंको ध्यान भायो अहिले धान उत्पादन दिदी हुने देखे का चा उनले भने यो बर्षा जन्डए 90 परतिशत भुभाग मा धान रोपाई भाय को चा यस बर्षा रोग कीरा को प्रकोपन आये को ले पनी उत्पादन बढ़ी हुने अनुमान गरे को उनको भनाई चा उनले थप उनले थपे गता बर्षा 75 परतिशत मात्र धान रोपाई भाय को ले खेती योग्य जमीन मा पनी रोपाई हुना पाए न यो आर्थिक बर्षा समय माई धान रोपाई भाय का कारन पनी परतिफल बढ़ने चा उनका अम्सार यो बर्षा 35 लाग हेक्टर मा धान रोपाई भाय को चा महिना मा एक लाग बिराची हजार मेटी टन धान आयात भाय को चा सोबापत साथ अरव तिर्शठी करोर चार लाग सासत्तरी हजार रकम बाहरिये को तथ्यांग ले देखाऊं चा पछिलो समय नेपाल मा पीठो मशीनों बासनादार खोजी भाय को ले यस्तो चामल भारत ल गरेको मंत्रालेको भानाई छा अव अंत्राष्टिय समाचार भारत को प्रमुक प्रतिपक्षिदल कांग्रेस आई का अध्धक्षा राहूल गांधी एक घंटा मा रिहाभाय काशन नया दिल्ली इस्थित CBI कार्याल अगी प्रदसन गर्ने क्रम मा उनी सुक्रबार दियुसे पक्रावु करे का थिये प्रहरीले उन लाए पक्राव पची दिल्ली इस्थित लोधी कलोनी प्रहरी स्टेशन मा राकिये को थिय resolution केंद्री अंशंधान वीरो प्रमुक आलोक कुमार बर्मा लाई मोधी सरकार ले बर्खास्थ गर्ये को बीरोद गर्ने अस्थाना बीच विवाद बड़े पची दुबईलाई छुट्टी मां पठायेको पर्तिक्रियाद दियेको छा CBI ले अस्थाना ले घुश लियेको आरोप समेत लगायेको छा तरब बिपक्ची दल्ले फ्रांस वाटर लडाकु विमान खरिद मां भयेको घोटालाको विशेमां CBI ले छान बीन शुरू गरे पची सरकार ले बर्मा माथी कारवाई गरेको जनायेको छा अब खेल कुद समाचार पोखरा प्रीमियर लिग मां घरेली टीम पोखरा पल्टन ले बीजय का साथ प्रत्योगीता शुरू गरेको छा आजबहय को उद घाटन खेल मां पोखरा ले बिराटनगर टाइटन्स लाइफ अंठावन रल ले हरायो पोखरा रंगसाला मां टोस हारे रा ब्याटनिंग निम्तो पायेको पोखरा ले 20 ओभर मां तीन विकेट एक से 97 गुमाये रा एक से रन बनायो निके अक्रमक शुरूवात गरेका पोखरा ले पहिलो विकेट का लागी तिरपन्न रन को साजेदारी गरेको थियो उसका ओपनर कुशल भूरतेल 38 रन बनाये रा आउट भाय पशी पोखरा ले पहिलो विकेट गुमाये नया पीच मां पहिलो पटक खेले को पोखरा का लागी भारतिये खेलारी लभी इंदोर र आशिफ सेखले 94 रन को साजेदारी गरे टीम लाए बलियो इस्थिति मा पुरियाए तर उसको विकेट ज़र्नेकरम ये तीमा रोकिये न इसकोर बोड मा बिराट नगरले 88 रन जोड़्दा चो विकेट गुमायो राजुजी जाल 30 रन मा आउट भए भने भारतिये खेलारी इंदोर सुविक्षन 14 रन मा पेवेलियन फर्किये तेसपछी पुस्पथा पाले 30 रन जोड़्दा बांकी खेलारी सस्ते मा आउट भए बॉलिंग तर्फा ललित राजमंसी ले तीन विकेट लिये का थिये टाइम्स समसार आजको लागी एती नहीं हेर्दे गन्हला टाइम्स टेलिविजन नमस्कार झाले 30 राजमंस टेलिविजन नमस्कार